एवं धर्म प्रेमी सज्जनों भगवान की जब प्रपा होती है तो कभी धर्म की सच्चाई को जानने का आउसर मिलता है मुसल्मानों के बीच में लगातार कई वर्सों से हम जा रहे हैं और भारत वर्स में एक नई प्रपा का प्रारम भकिया मैंने की जब जगद गुरु संकरा चार्ज भी मुसल्मानों के बीच में जाकर के उनके प्रेम को समझ सके और इसलाम की सच्चाई को जान करके इसलाम को सारी दुनिया में एक इंसानियत का सबसे बड़ा पाच सिखाने वाला धर्म मानने के लिए लोगों को समझावे जब लोग इसलाम को बेदर्ब मुसल्मान को बेदर्ब तलवार के जोर पर चलने वाला धर्म बताते हैं तो अगर शायद धर्पी में कोई दुखी होता होगा तो सबसे जादा दुख मुझको होता है ये न सच्चाई है और न कभी ये सच्चाई हो सकती है जिस इसलाम ने पहला कल्मा ही कुरान सरीफ का ये बताता है कि नहीं है इवादत के काबिल सिवाए परमात्मा के और कोई ला इल्लाह इल्लाह मुहम्मद रसूल लाह भलाया बताईए बेदों का रस निचोड करके मुहम्मद साहब ने परमात्मा की अबादत करके परमात्मा के पैगाम को एक ही कल्मे में दे दिया इस से बड़ा गरंत दुनिया में और क्या हो सकता है अगर कुरान के पहले कल्मे कोई पढ़कर के हिंदू अपने धर्म का पलन करना चाहे तो उससे बड़ा धर्मात्मा शायद कोई नहीं होगा कुरान को हमने गहराईयों में जाकर के तो नहीं अनभू किया लेकिन कुरान के मानने वालों के हिर्दे की गहराईयों में जाके देखा कि अगर इसलाम को पूरी दुनिया अगर सुरिकार कर ले तो इसमें कोई भराई नहीं है इसलाम परमात्मा के दौरा बताया गया सिध्धानत है इसलाम किसी ब già्ति का अपना नियम नहीं है अपना सिध्धानत नहीं है कुछ लोग भेद भाव पैदा करने के लिए इस धर्ती पर मुसल्मानों को बेदर्स कह देते हैं इसलाम को बुरा कह देते हैं मैं कहता हूँ उनसे बुरा इस दुग्या में कोई नहीं है वो सैटान के बच्चे हैं खुदा के बच्चे नहीं है क्योंकि सास्परों को हिंदू धर्मकरंतों को पढ़ा उसके बाद में मुसल्मानों के बीच में जाना शूरू किया हमने मुसल्मानों से हाथ मिलाया तो हमारा बिरोध किया गया ये अंदा खाने वालों से हाथ मिलाते हैं संकरा चार्ज कैसे हैं अरे हमने कहा कि तुम्हारी समझ में नहीं आ रहा है वो पांच बार इबादत कर लेते हैं खुदा की तुम घास खाते हो और एक बार भी बात नहीं करते हो तो तुम से बड़ा अधर्मी दुनिया में कौन है तुम अपने अधर्म को देखो किसी के पवित्रता के सिध्धान्तों का बिरोध करना पहला अधर्म है आप क्या खाते हैं? कैसे रहते हैं? अगर हमें आप दुखी नहीं करते हैं तो आप से बड़ा इंसान दुनिया में कोई नहीं है हम घास खाएं और आपके दिल को चोट पहुँचा हुएं तो हमसे बड़ा अधर्मी कोई नहीं है दुनिया में कहने का ताथ पर जिस सर्फ एक है कि मैंने ये अन्भो किया है कि ये एक बात जो मैंने देखा है आप लोगों से जो प्रेम मुझे मिलता है लोग पूछते हैं कि आप मसल्मानों में क्यों जाते हो? आप तो संकराचार जो हमने का कि भाई मुसल्मानों से पूछो कि हमसे इतना प्रेम क्यों करते हैं वो हमसे जो प्रेम करेगा हम तो जाएंगे का फिर क्या हम प्रेम नहीं करते क्या हमने का कि हम तो तुम्हारी बीच में पैदा हुए और तुम मुसल्मानों से प्रेम नहीं करते, इसलिए हम तुम से प्रेम नहीं करते मैं आप लोगों के बीच में आकर के एक बात बताता हूँ कुछ समय से हिंदू धर्म के नाम पर कुछ संस्थाएं हिंदू मुसल्मानों में भेद पैदा करने के लिए कुछ ऐसा कार्ज किया जिसके उजे से आम हिंदू सिदा सादा हिंदू विचारा जाने ही नहीं पाता है इसलाम क्या है और सनातन धर्म क्या है सनातन धर्म और इसलाम में कोई भेद नहीं है और हिंदू धर्म तो कोई धर्म ही नहीं है सनातन धर्म धर्म है बुरी बात नहीं है इसलाम और सनातन में कोई भेद नहीं है क्योंकि परमात्मा एक है परमात्मा सब का है ये संदेश रिश्यों मुन्यों ने दिया और यही संदेश परमात्मा का भेजा हुआ संदेश सयम हमारे मुहम्मद सहाब ने इस पैगाम को दिया तो हम बेद भाव क्यों करें यहां पर भारत का मुसल्मान एक बात बिलकुल मैं अपश्ट बता रहा हूँ आप से अगर भारत का मुसल्मान सो गया तो भारत सो जाएगा इसलिए भारत को जगाना है तो मुसल्मानों को जागते रहना पड़ेगा भारत जाग जाएगा, पूरी दुनिया जाग जाएगी, ये भी मैं जानता हूँ, कि भारत के सच्चे हिंदुओं को जो सच्चे सनातन धर्मी हैं, उनको मुसल्मानों से प्रेम चाहिए, उनको मुसल्मानों से भेद नहीं चाहिए, प्रेजी की भी मिल गई है, और हम तो चा कि आप लोग एक चीज़ का ध्यान दें आप के पडोस में जिस भी भाषा को जानने वाला ब्यक्ति रहता हो जिस भी भाषा को कोशिश कीजिए कि आप इस कुरान जैसे पवित्र गंत को उसको उसकी भासा में पहुचाईए और नई समय सारी दुनिया में एक कुरान पहुच कोचने में और बोलने में कोई दिक्कत नहीं होगी शंकोच नहीं होगा आप लोग भी निडर हो जाईए आप लोग भी संकोच छोड़िए हम जानते हैं कभी कभी शंकोच में कभी कभी इस देश के कुछ जो फिरकापरस्त लोग हैं उनकी उल्टी सीदी और जनाओं में हम लोग एक दूसरे से मिलने ही पाते हम हाथ पसारे हुए आपके सामने खड़े हैं आए हैं हम आपको गले से लगा रहे हैं लगाते हैं दिल भी मिलाएंगे गला भी मिलाएंगे जरूरत पड़ गई तो आप लोगों के लिए दिल कटाने की और शिर कटाने के जोद पड़ जा क्योंकि संक्राचार जानते हैं इसलाम धोका नहीं है संक्राचार जानते हैं इसलाम बर्बादी का रास्ता नहीं है संक्राचार को पता है कि जुबेद में लिखा है वही कुरान में लिखा है इसलिए हमारा धर्म नहीं छूटेगा हमारा धर्म और आगे बढ़ेगा अगर हम मुसल्मानों को अपना सगा मानते हैं तो मुसल्मान परमात्मा का बनाया है आदमी का नहीं हिंदू जो अपने उपकेटे वो भी जान ले कि वो परमात्मा के बनाए है तो मुसल्मानों से भेदभाव करना बंद कर दे और हमारी तरह सबसे प्रेम करें राग्टर लकनार सब देखिए मैं अपरचित था जानता नहीं था और मैं बड़ा प्रशन हूँ कि वो समय निकाले और यहां आए उनको तो मैं धन्वाद क्या दूँ मैं तो यह चाहूंगा कि परमात्मा उनको शक्त दे कि हम लोगों को सब को ऐसे ही सुन्दर दिब्वे ब जानाव योत्तोगी सदा जीवन में उनका साथ देते रहेंगे इनी शब्दों के साथ जीवन में अब जब भी याद करेंगे जब तक मेरा शरीर है हम आपकी सवाओं में आते रहेंगे ओम शानती ही शानती ही शानती